नमस्कार, hindidictation यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। ईयरफोन्स का इस्तेमाल करें बेहतर ऑडियो क्वालिटी के लिए। रेडी। मानहानि मामले में कांग्रेस नेता राहुल गांधी की सजा पर रोक लगाते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने जो कुछ कहा है, उससे एक बात फिर यह साबित हुआ कि भारतीय न्यायपालिका इतनी पायदार क्यों है और दुनिया भर में उसकी इतनी साख क्यों है। आला अदालत की तीन जजों की पीठ ने निचली दोनों अदालतों के निर्णय पर टिप्पणी करते हुए स्पष्ट कहा है कि ऐसे मामलों में जब अपराध जमानती हों, तब अधिकतम सजा देने के लिए ट्रायल जज से ठोस कारणों के उल्लेख की उम्मीद की जाती है, मगर निचली अदालत ने तो यह नहीं किया। गुजरात हाई कोर्ट ने भी याचिकाकर्ता की राहत की अपील को खारिज करते समय इस अहम पहलू को नज़रअंदाज किया। चूँकि इस फैसले का असर लाखों लोगों के जनप्रतिनिधित्व पर पड़ने वाला था, ऐसे में इस मामले में पूरी संजीदगी की दरकार थी। बहरहाल, सजा पर रोक के बाद राहुल गांधी के लिए संभावनाओं के वे सारे दरवाजे खुल गए हैं जिन पर इस दंड के कारण ताले लगे थे। ऐसे में कोई आश्चर्य नहीं कि आला अदालत के फैसले की खबर मिलते ही लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने लोकसभा अध्यक्ष से राहुल गांधी की सदस्यता तत्काल बहाल करने की मांग कर डाली। राहुल गांधी को न्याय की कसौटी पर राहत मिली है, मगर अदालत ने उनकी टिप्पणी को शालीनता के दायरे से बाहर ही माना है और यह अपेक्षा की है कि सार्वजनिक जीवन वाले व्यक्ति को अपने भाषणों में एहतियात बरतनी चाहिए। निस्संदेह यह अपेक्षा काफ़ी अहम है और यह किसी एक नेता या एक सियासी पार्टी तक महदूद नहीं है।
हमारे देश में सार्वजनिक विमर्शों, बल्कि अब तो कई बार संसदीय बहसों का स्तर भी इतना खराब हो जाता है कि उसे सुनने देखने वाले शर्मिंदा हो जाएँ। ऐसे में शीर्ष राजनेताओं से यह खास अपेक्षा की जानी चाहिए कि वे हमारे जन विमर्श के स्थापित मूल्यों का ख्याल रखें। जब उनके स्तर से ही चूक होगी तो नीचे के नेताओं और कार्यकर्ताओं से राजनीतिक शिष्टाचार की अपेक्षा कैसे की जाए? यह सवाल तब और महत्वपूर्ण हो जाता है जब तमाम राजनीतिक दलों को जिताऊ उम्मीदवार के नाम पर आपराधिक पृष्ठभूमि के नेताओं से भी कोई परहेज नहीं है। इस पूरे प्रकरण में राहुल गांधी के राजनीतिक विरोधियों को कोई लाभ पहुँचा हो या नहीं, मगर उन्होंने राहुल को एक मुद्दा ज़रूर थमा दिया, क्योंकि न्यायपालिका के क्षेत्र के बाहर इस मामले में जितनी सक्रियता बरती गई, चाहे उनकी सदस्यता समाप्ति की त्वरित अधिसूचना हो या उनसे आवास खाली कराने में बरती गई अतिरिक्त तत्परता, आम जनता में यही संदेश गया कि यह प्रक्रिया के पालन से ज़्यादा बदले की कार्रवाई है। और इसे राहुल व उनके दल ने काफ़ी भुनाया भी। यहाँ तक कि कांग्रेस से खास दूरी बरतने वाले कई दल भी उसके करीब आ गए। ऐसे में यह देखना वाकई दिलचस्प होगा कि राहुल गांधी जब संसद में लौटेंगे तब उनका रुख भाजपा और केंद्र सरकार के प्रति कैसा रहता है। यह कोई छिपी बात नहीं है कि देश का जनमानस प्रतिशोध की राजनीति को पसंद नहीं करता, मगर जैसी आक्रामकता संसद के भीतर और बाहर दिख रही है, उसमें नेताओं की परिपक्वता की परीक्षा भी होगी। इस फैसले में निचली अदालतों के लिए भी एक संदेश है कि जनप्रतिनिधियों के बारे में फैसला देते समय वे उसके व्यापक परिणामों को भी अपनी निगाह में रखें।
That's all. उम्मीद करता हूँ डिक्टेशन आपने बहुत अच्छे से लिखा होगा। एक वर्ड हो सकता है आपको पहली बार सुनने को मिला हो जो नए हो, महदूद, ठीक, इसको देखें और इसकी आउटलाइन बना के एक दो बार रीड करें, ठीक। बाकी सारे वर्ड्स आपके काफ़ी फेमिलियर होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर अवश्य कर दें। Thank you. Channel को सब्सक्राइब ना किया हो तो उसको भी कर लें। That's all.